नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel electrical Guruji पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ fire के बारे में, साथ ही कितने टाइप के fire extinguisher होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ fire के बारे में। अगर हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के हिसाब से देखें तो fire को छः कैटेगरी में क्लासिफाइड किया है, जिसमें आता है class A, class B, class C, class D, class E और class F fire. ये जो छः क्लासेस ऑफ fire है ये डिपेंड करता है कि किस प्रकार के फ्यूल की वजह से आग लगी है, इसके ऊपर ही इसका क्लासिफिकेशन किया गया है। तो सबसे पहले जानते हैं Class A fire में क्या आता है। तो Class A fire में कंबस्टेबल मटेरियल यानी जलने वाली चीज़ें, जिसे हम flammable सॉलिड fire भी कहते हैं। अगर एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो rubber, plastic, paper, wood, textile, इनको अगर आग लगती है तो ये Class A fire में आते हैं। तो चलिए अब देखते हैं क्लास बी fire में क्या आता है। तो क्लास बी fire में आता है flammable लिक्विड, यानी कि ऐसा लिक्विड जो ज्वलनशील हो, जिसे आग लगती हो। अगर एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो petrol, diesel, paint, kerosene, इसको अगर आग लगती है तो ये क्लास बी fire में आते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं क्लास सी fire में क्या आता है। तो क्लास सी fire में आता है flammable gases, यानी कि जलने वाली गैसेस। जो गैसेस आग पकड़ लेती है उन्हें हम flammable gases कहते हैं। अगर एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो hydrogen gas, butane gas, methane gas, LPG, CNG, इनको अगर आग लगती है तो ये क्लास सी fire में आता है। तो आगे देखते हैं क्लास डी fire क्या है। तो क्लास डी fire में आता है कंबस्टेबल मेटल, यानी जो भी मेटल है जिन्हें आग लग सकती है वो क्लास डी fire में आते हैं। अगर एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, टाइटेनियम, पोटेशियम, इनको अगर आग लगती है तो ये क्लास डी fire में आते हैं। तो ये सब मेटल जो है ये कंबस्टेबल मेटल है। तो अब देखते हैं क्लासीफायर क्या है। तो क्लासीफायर में आता है इलेक्ट्रिकल फायर्स, यानी अगर कोई इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट लाइव कंडीशन में है, यानी उसमें से इलेक्ट्रिक सप्लाई बह रहा है, अगर इस कंडीशन में आग लगती है तो वो आग क्लासीफायर में आती है। अगर एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो कंप्यूटर, ट्रांसफार्मर, जनरेटर, मोटर, इनको अगर आग लगती है तो ये क्लासीफायर में आते हैं। क्लासीफायर में एक इम्पॉर्टेंट बात याद रखिए दोस्तों, अगर किसी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को आग लगती है उस वक्त अगर वो लाइव कंडीशन में नहीं है, मतलब क्या कि उसमें से सप्लाई नहीं बह रहा है, तो वो आग किसी और क्लास में आएगी। तो आगे देखते हैं क्लास एफ fire क्या है।
तो Class F fire में आता है cooking oil, यानी खाना बनाते समय cooking oil की वजह से अगर आग लग जाती है तो उस आग को Class F fire कहते हैं। तो एग्जाम्पल के रूप में अगर देखा जाए तो cooking oil, kitchen oil, इनको अगर आग लगती है तो ये आग Class F fire में आती है। तो चलिए अब देखते हैं fire extinguisher के कितने टाइप होते हैं। ख़ास तौर पर अगर देखा जाए तो fire extinguisher के पांच टाइप होते हैं। तो उसमें आता है water type fire extinguisher, foam type fire extinguisher, dry powder fire extinguisher, carbon dioxide जिसे हम CO2 type fire extinguisher भी कहते हैं, और उसके बाद है वेट केमिकल fire extinguisher. तो सबसे पहले जानते हैं water type fire extinguisher के बारे में। तो water type fire extinguisher जो है वो Class A fire के लिए यूज़ किया जाता है। तो water type fire extinguisher को हम कैसे पहचानेंगे? तो सबसे पहले तो water type fire extinguisher पर वाटर लिखा हुआ रहता है, और दूसरी बात उसका जो लेबलिंग कलर रहेगा वो ब्राइट रेड रहेगा, जिससे हम उसे आसानी से पहचान सकते हैं। Water type fire extinguisher जो है वो ख़ास तौर से ऑर्गेनिक मटेरियल जैसे कि paper, wood, plastic, इसे अगर आग लगती है तो इसके ऊपर किया जाता है। तो water type fire extinguisher का उपयोग हमें कहाँ नहीं करना है, तो आइए उसके बारे में जानते हैं। तो जैसे कि electrical fire, kitchen fire, flammable liquid या गैसेस, इसकी वजह से अगर आग लगती है तो वहाँ पर हमें water type fire extinguisher का उपयोग नहीं करना है। तो चलिए अब जानते हैं दूसरे टाइप के fire extinguisher के बारे में, जिसका नाम है foam type of fire extinguisher. तो foam type fire extinguisher जो है वो ज़्यादातर यूज़ होता है Class B fire के लिए, लेकिन उसका इस्तेमाल हम Class A fire पर भी कर सकते हैं। तो foam type fire extinguisher को हम कैसे पहचानेंगे? तो सबसे पहले उसका जो लेबलिंग कलर है वो क्रीम कलर का होता है, और दूसरी बात उस पर फोम लिखा हुआ रहता है, इसलिए हम इसे आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो foam type fire extinguisher का उपयोग ऑर्गेनिक मटेरियल यानी paper, wood, plastic इसके ऊपर कर सकते हैं। उसके साथ ही flammable लिक्विड जैसे कि पेंट, petrol, diesel, इनको अगर आग लगती है तो इनके ऊपर भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो foam type fire extinguisher का उपयोग कहाँ नहीं करना चाहिए, तो आइए इसके बारे में जानते हैं। तो जैसे कि किचन fire, electrical fire या flammable metals, इनको अगर आग लगती है तो वहाँ पर foam type fire extinguisher का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो चलिए अब जानते हैं तीसरे टाइप के fire extinguisher के बारे में, जिसका नाम है dry powder fire extinguisher.
तो ड्राई पाउडर fire extinguisher जो है वो Class A, Class B और क्लास सी फायर जो है उसके ऊपर इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इसे class A B C fire extinguisher भी कहते हैं। तो दोस्तों, ड्राई पाउडर fire extinguisher जो है वो हम कैसे पहचानेंगे? तो सबसे पहले उसके ऊपर जो लेबलिंग कलर है वो ब्लू कलर का होता है और दूसरी बात उसके ऊपर पाउडर वर्ड लिखा हुआ रहता है, इसलिए हम उसे आसानी से इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ड्राई पाउडर fire extinguisher का इस्तेमाल हम ऑर्गेनिक मटेरियल यानी paper, प्लास्टिक, वुड इसके ऊपर तो कर सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ जो flammable लिक्विड है जैसे कि पेंट, petrol, diesel इसके ऊपर भी कर सकते हैं। इसके साथ ही जो flammable gases है जैसे कि एलपीजी, सीएनजी, मीथेन, इनको अगर आग लगती है तो इनके ऊपर भी हम ड्राई पाउडर fire extinguisher का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ड्राई पाउडर fire extinguisher का उपयोग हमें कहाँ नहीं करना चाहिए, तो इसके बारे में जानते हैं। तो जैसे कि cooking ऑयल, उसके ऊपर अगर आग लगती है तो वहाँ पर हमें ड्राई पाउडर fire extinguisher का उपयोग नहीं करना है। उसके साथ ही अगर 1000 वोल्ट के ऊपर अगर कोई इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होगा, अगर उस पर आग लगती है तो वहाँ पर भी हमें ड्राई पाउडर fire extinguisher का उपयोग नहीं करना है, ये ध्यान रखिए। तो चलिए अब जानते हैं चौथे टाइप के fire extinguisher के बारे में, जिसका नाम है CO2 type, मतलब carbon dioxide type fire extinguisher. तो कार्बन डाइऑक्साइड fire extinguisher जो है उसका खास तौर पर जो इलेक्ट्रिकल टाइप की फायर होती है उसके ऊपर इसका ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। आपने अगर देखा होगा तो कंप्यूटर सर्वर रूम या इलेक्ट्रिकल कंट्रोल रूम के बाहर CO2 type fire extinguisher ही लगा हुआ रहता है, क्योंकि CO2 type fire extinguisher जो है वो इलेक्ट्रिकल फायर के लिए बहुत ही सुरक्षित होता है। तो CO2 type fire extinguisher हमें अगर पहचानना होगा तो उसके ऊपर उसका जो लेबलिंग कलर है वो ब्लैक रहता है और उसके ऊपर CO2 word लिखा हुआ रहता है, जिससे हम उसे इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो अब जानते हैं CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल कहाँ करना चाहिए। तो जैसे कि flammable लिक्विड या कोई इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स को अगर आग लगती है तो उस आग को बुझाने के लिए हम CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल हमें कहाँ नहीं करना चाहिए। तो जैसे कि किचन फायर, ऑर्गेनिक मटेरियल या flammable मेटल्स, इनको अगर आग लगती है तो वहाँ पर हमें CO2 type fire extinguisher का इस्तेमाल नहीं करना है।
तो चलिए अब जानते हैं पांचों टाइप के फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में, जिसका नाम है wet chemical type fire extinguisher. तो wet chemical type fire extinguisher को क्लास एफ फायर के लिए डिज़ाइन किया गया है। क्लास एफ फायर में कुकिंग ऑयल, फैट्स इन्वॉल्व होते हैं। अगर इनको आग लगती है तो वहाँ पर हमें wet chemical type fire extinguisher का इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये wet chemical type fire extinguisher को अगर हमें पहचानना होगा तो इसके ऊपर जो लेबलिंग कलर है वो येलो कलर का होता है और उसके ऊपर वेट केमिकल लिखा हुआ रहता है, इसलिए इसे हम आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो wet chemical type fire extinguisher का इस्तेमाल हमें कहाँ करना चाहिए? तो जैसे कि कुकिंग ऑयल, फैट्स, अगर इनको आग लगती है तो वहाँ पर wet chemical type fire extinguisher का इस्तेमाल हमें करना चाहिए। तो wet chemical type fire extinguisher का इस्तेमाल हमें कहाँ नहीं करना है, इसके बारे में जानते हैं। तो जैसे कि flammable लिक्विड्स एंड गैसेस, साथ ही इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट या flammable मेटल्स, इनको अगर आग लगती है तो वहाँ पर हमें wet chemical type fire extinguisher का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आपके मन में अगर कोई सवाल हो गए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.